साथियों, स्वागत है आप सबका आपके अपने YouTube channel B God classes में। दोस्तों, जैसा कि आपको पता है कि अपन इसरो का जो पेपर है Technician B यानी कि Electrician ट्रेड का जो पेपर है उसको अपन कंप्लीट पूरा हल कर रहे हैं। अपन ने पिछले वाले संडे को भी अपन ने 35 क्वेश्चनों को किया था, आज अपन 36 नंबर से स्टार्ट करेंगे। दोस्तों, यह जो पेपर है ना, यह अहमदाबाद वाला है। अहमदाबाद का जो पेपर हुआ था, ठीक है, अहमदाबाद सेंटर का जो पेपर हुआ था वह वाला यह पेपर है। तो सभी इस पेपर को ज़रूर देखना, अंतिम तक ज़रूर देखना, इससे आपको बहुत ज़्यादा फायदा होगा क्योंकि वर्तमान में इसी सेंटर से रिलेटेड वैकेंसी आई है अहमदाबाद वाले सेंटर से। तो आप जब इस पेपर को करोगे ना तो इससे क्या होगा कि यह जो पेपर जब मैं आपको कंप्लीट पूरे करवाऊंगा, तीन पेपर करवाऊंगा, 2017, 18 है ना, और यह जो चल रहा है अपना 16 वाला, तो इनको आप जब देखोगे ना तो आपको पता चलेगा कि कितने क्वेश्चंस इन्होंने रिपीट कर रखे हैं, है ना। तो आप जब इन पेपर को कर लोगे ना तो आपको बहुत ज़्यादा फायदा होगा क्योंकि इस बार भी क्वेश्चंस काफ़ी सारे रिपीट होने की संभावनाएं हैं, तो आपको बहुत ज़्यादा फायदा होगा। अदर जो ट्रेड वाले, अदर जो वैकेंसी वाले हैं वह भी इसको देख सकते हैं क्योंकि क्वेश्चन तो सारे टेक्निकल के हैं तो फ़ायदेमंद तो हैं ही, है ना। इसलिए सभी इस क्लास को ज़रूर देखना है ना। चलिए शुरुआत करते हैं अपन। क्वेश्चन है अपने पास 36 नंबर, है ना। कितने नंबर का क्वेश्चन है अपने पास? 36 नंबर का जो क्वेश्चन है वह है कि 750 वाट की तुलना में 1000 वाट के विद्युत स्त्री का अवरोध के क्या होगा। ठीक है, यहाँ पर पूछा क्या गया है कि जो यहाँ पर है ना, जो यहाँ पर स्त्री जो है वह एक तो साढ़े सात सौ वाट की है, एक हज़ार वाट की है। तो पूछा यह जा रहा है कि कौन सी जो स्त्री है उसमें अधिक प्रतिरोध यानी कि अधिक रेजिस्टेंस होगा। तो मैं आपको बता दूं कि जहां पर वाट होता है, जहां पर अधिक वाट होता है वहां पर प्रतिरोध क्या होता है, कम होता है। ये ध्यान रखना, जहां पर वाट अधिक होगा ना वहां पर प्रतिरोध क्या होगा, कम होगा। तो यहाँ पर देखिए, इसमें यहाँ पर वाट कम है तो प्रतिरोध क्या होगा, तो यहाँ पर प्रतिरोध ज़्यादा होगा, ठीक है। और यहाँ पर वाट अधिक है तो प्रतिरोध क्या होगा, कम होगा। तो देखिए साढ़े सात सौ वाट की तुलना में एक हज़ार वाट के विद्युत स्त्री का प्रतिरोध क्या होगा, तो कम होगा। तो यहाँ पर क्या आंसर आएगा अपना, बी ऑप्शन यहाँ पर अपना कंप्लीटली सही आंसर होगा। ठीक है, कोई दिक्कत यहाँ पर होनी नहीं चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन अपना है जो कि आपके सामने है। क्वेश्चन क्या है, तो क्वेश्चन को ध्यान से देखना। 20 ओम के अवरोध में से दस एम्पियर विद्युत प्रवाह बहने पर कितनी शक्ति खपत होगी? देखिए यहाँ पर शक्ति के बारे में पूछा है, शक्ति का अपन को फॉर्मूला पता है, P बराबर क्या होता है, P बराबर होता है आई स्क्वायर आर होता है, ठीक है, आई स्क्वायर आर होता है। तीन फॉर्मूले हैं लेकिन यहाँ पर यही फॉर्मूला लगेगा, तो मैंने डायरेक्ट इसको लिख दिया, ठीक है। तीन कौन कौन से हैं वो मैंने पिछले वाले वीडियो में बता रखा है, कोई टेंशन नहीं है। आई जो अपना है यहाँ पर कितना है, दस है, तो दस का स्क्वायर कर देंगे, दस का क्या कर देंगे अपन, स्क्वायर कर देंगे। आगे देखिएगा आर क्या है, तो आर अपने पास क्या है, आर अपने पास बीस है, तो इंटू यहाँ पर करेंगे बीस। अब आगे ध्यान से देखना, यहाँ पर दस का स्क्वायर कितना हो जाएगा, सौ हो जाएगा, ठीक है, दस का स्क्वायर क्या हो जाएगा, सौ हो जाएगा। और यहाँ पर इंटू क्या हो जाएगा, बीस हो जाएगा। तो बीस को अपन सौ से गुणा करेंगे ना तो क्या आएगा, दो हज़ार आएगा, बराबर क्या आएगा, दो हज़ार आएगा। तो दो हज़ार यानी कि टू के आएगा, दो हज़ार को क्या कह सकते हैं अपन, टू के कह सकते हैं। तो यहाँ पर अपना डी ऑप्शन कंप्लीटली सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, वोल्टेज ड्रॉप क्या है, वोल्टेज ड्रॉप क्या होता है, वोल्टेज ड्रॉप के बारे में पूछा जा रहा है, आखिर में वोल्टेज ड्रॉप होता क्या है। वोल्टेज ड्रॉप क्या होता है, वोल्टेज ड्रॉप जो है ना, दो अंकों के बीच का जो अंतर होता है ना, क्षमता का जो अंतर होता है, वही क्या होता है, वोल्टेज ड्रॉप होता है। तो यहाँ पर भी बी ऑप्शन कंप्लीटली आपका सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है जो कि है एक किलो वाट 250 वोल्ट के चार हीटर को किस प्रकार लगाने से अधिक उष्णता प्राप्त होगी। देखिए एक क्रम होता है श्रेणी क्रम और एक होता है समांतर क्रम। तो आप इनको समांतर क्रम में लगाओगे ना तभी ये क्या करेंगे, अधिक उष्णता अपन को प्राप्त करेंगे, है ना। तो इनको किस क्रम में लगाएंगे अपन, समांतर क्रम में लगाएंगे, ये ध्यान रखना। अगला क्वेश्चन है, तीन कोर तांबे की वाहक केबल में हरा तार क्या दर्शाता है। देखिए तीन कोर है तो तीन कोर में तीन तार होंगे, तीन तार है तो देखिए जो आर है ना, आर जो है यानी कि रेड कलर क्या दर्शाएगा, फेज को दर्शाएगा।
यानी कि दस लाख।
यहाँ पर निष्प्रभावी तार, न्यूट्रल तार क्या दर्शाएगा, तो काला कलर का दर्शाएगा, ठीक है। आगे यहाँ पर दिया गया अतिरिक्त तार से कोई लेना देना नहीं है। भू संपर्कित तार जो होता है वह हरा होता है, तो यहाँ पर हरे के बारे में ही पूछा है, तो क्या आंसर अपना सही आंसर होगा, सी ऑप्शन यहाँ पर अपना कंप्लीटली सही आंसर होगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन से अपना एसी विद्युत परिपथ का पावर फैक्टर कैसे दर्शाया जाता है। देखिए पावर फैक्टर के है ना तीनों यहाँ पर जो लिखे हुए हैं, एक तो होता है कोस थीटा बराबर होता है आर बटा जेड होता है, ठीक है। एक यहाँ पर वास्तविक शक्ति बटा आभासी शक्ति होता है, ठीक है, तो यह भी सही है, यह भी सही है। किलो वाट बटा किलो वोल्ट एम्पियर ये भी सही है, तो यहाँ पर उपरोक्त तो सभी अपना कंप्लीटली सही आंसर होगा, ठीक है। डी ऑप्शन यहाँ पर कंप्लीटली सही आंसर है। अगला क्वेश्चन आपके सामने है जो कि है इलेक्ट्रोलाइट का विशिष्ट घनत्व कैसे नापा जाता है। तो इलेक्ट्रोलाइट है ये, इलेक्ट्रोलाइट का विशिष्ट घनत्व अपना हाइड्रोमीटर के द्वारा मापते हैं। किसके द्वारा मापते हैं अपन? हाइड्रोमीटर के द्वारा अपन मापते हैं।
दस लाख से गुणा कर दूंगा, ठीक है, कितना हो गया दस लाख।
किसका घनत्व? तो हाइड्रोमीटर का घनत्व।
अब ये तीन जीरो से तीन जीरो कट जाएंगे।
ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन से अपना step up, step up transformer क्या बढ़ाता है? स्टेप अप ट्रांसफार्मर जो है ना वह क्या बढ़ाता है? तो वह वोल्टेज को बढ़ाता है। ठीक है, किसको बढ़ाता है? वोल्टेज को बढ़ाएगा। अगला क्वेश्चन से आपका डीसी विद्युत में आवृत्ति कितनी होती है? डीसी विद्युत में आवृत्ति पूछा गया है। डीसी विद्युत में तो आवृत्ति होती ही नहीं है, तो यहाँ पर जीरो हर्ट्ज होगा। ठीक है, अगर पचास हर्ट्ज पूछे तो किसके लिए होगा? एसी के लिए होगा। ठीक है, ध्यान रखना। और ये किसका है? ये भारत का है, है ना। और अगर अमेरिका का पूछे तो क्या होगा? साठ हर्ट्ज होगा। ठीक है, किसके लिए? एसी करंट के लिए, है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन से आपका जो कि आपके सामने है कि चार्जिंग के दौरान लेड एसिड बैटरी का इलेक्ट्रोलाइट किस स्थिति का होता है? तो जैसे जैसे आप चार्ज करोगे वैसे वैसे स्ट्रोंग होता जाएगा, घनत्व क्या होता जाएगा? बढ़ता जाएगा। तो यहाँ पर ए ऑप्शन आपका कंप्लीटली सही आंसर होगा। जब वह डिस्चार्ज होता है ना तो पतला होता जाता है, है ना। ठीक है, ये ध्यान रखना। अगला क्वेश्चन है किस तरंग का फॉर्म फैक्टर न्यूनतम होता है? तो वर्गाकार जो तरंग होती है ना इसका फॉर्म फैक्टर क्या होता है? न्यूनतम होता है। अगला क्वेश्चन आपके सामने है कि oil is used in a power transformer for, यानी कि पावर ट्रांसफार्मर में तेल का क्या कार्य है, तेल का क्या उपयोग है? तो शीतलन का कार्य करता है। ट्रांसफार्मर की वाइंडिंग को क्या करता है? ठंडा रखता है। तो यहाँ पर बी ऑप्शन ही आपका कंप्लीटली सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है silica gel breather is used in, यानी कि सिलिका जेल और ब्रीदर का उपयोग क्या है, कहाँ पर उपयोग किया जाता है, किस में उपयोग किया जाता है? तो इसका उपयोग कहाँ होता है? ट्रांसफार्मर के अंदर होता है। नमी सोखने के लिए ये काम में लिया जाता है। ठीक है, आपको हम बता दें इसी चैनल पर थ्योरेटिकल क्लास चल रही है। अगर आप पूरा थ्योरेटिकल electrician theory को पढ़ना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में हमने लिंक दिया है playlist का, वहाँ पर आपको क्लासें मिल जाएगी। ठीक है, उनको देखें आप, क्लासें रेगुलर अपलोड हो रही हैं, उनको आप देखोगे तो आपकी जो थ्योरी है ना वह स्ट्रोंग हो जाएगी, इसलिए आप उस क्लास को ज़रूर देख सकते हैं, आपको फ़ायदा ही होगा। ठीक है, क्वेश्चन से अगला जो कि अपना यहाँ पर है डीओएल स्टार्टर के बारे में। डीओएल स्टार्टर होता है यानी कि डायरेक्ट ऑनलाइन स्टार्टर होता है, यानी कि इसमें डायरेक्ट करंट जाता है। डीओएल स्टार्टर कहाँ तक उपयोग किया जाता है? तो डीओएल स्टार्टर है ना पाँच एच पी, सॉरी पाँच एच पी तक कार्य किया जाता है। पाँच एच पी यानी कि पाँच हॉर्स पावर तक इसको काम में लेते हैं। दस हॉर्स पावर तक किसको काम में लेते हैं? तो स्टार डेल्टा स्टार्टर जो होता है, स्टार डेल्टा जो स्टार्टर होता है उसको अपन दस एच पी तक काम में ले सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर अपना ए ऑप्शन जो है वही कंप्लीटली सही आंसर होगा।
अगला क्वेश्चन आपके सामने जो कि 50 नंबर क्वेश्चन है, अधिभार रिले किसको नियंत्रित करता है? तो ये करंट को नियंत्रित करता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, जब मेगर का कांटा शून्य के करीब हो तो नापा गया अवरोध क्या होगा? तो वो फॉल्ट होगा। अगर शून्य बता रहा है ना तो वह क्या है? फॉल्ट, क्योंकि उसमें धारा डायरेक्टली जा रही है, ठीक है। अगर वो शून्य बता रहा है तो डायरेक्टली धारा जा रही है, शॉर्ट सर्किट हो रहा है, शॉर्ट सर्किट की वजह से ही वह शून्य प्रतिरोध बता रहा है। इसका मतलब है कि प्रतिरोध में क्या है? फॉल्ट है, ठीक है। इसलिए वो क्या बता रहा है, इसीलिए वह क्या बता रहा है, लघु पथ शॉर्ट सर्किट बता रहा है, जिससे धारा क्या हो रही है, खूब अनंत तरीके से बह रही है। अगला जो क्वेश्चन है आपके सामने वह है, चार दो ओम कैपेसिटर श्रृंखला में जुड़े हुए हैं, समकक्ष कैपेसिटर क्या होगा? देखिए हमेशा ध्यान रखना, श्रृंखला में जुड़े हुए हैं ना, तो यहाँ पर क्या होगा, क्या फॉर्मूला लगा, लगेगा, सी टी बराबर यानी कि टोटल प्रतिरोध बराबर होता है सी बराबर एन, सी यानी कि जो प्रतिरोध है उसका मान रख दो, एन यानी होता है जितनी प्रतिरोध की संख्या है वो रख दो, ठीक है। तो यहाँ पर रखते हैं अपन दो, तो अपना कैपेसिटर का मान है, और श्रृंखला में जुड़े कितने प्रतिरोध हैं, तो यहाँ पर चार है, है ना, चार प्रतिरोध है, तो अपन इस तरीके से इसको कर देंगे, एक हो जाएगा, दो से काटेंगे तो, और यहाँ पर इस चार को काटेंगे दो से तो कितनी बार कटेगा, दो, यानी कि ये क्या गया, हाफ। हाफ का मतलब क्या होता है, जीरो पॉइंट पाँच होता है, यानी कि एक में दो का भाग दोगे तो जीरो पॉइंट पाँच आपका यहाँ पर निकल के आएगा, जो कि माइक्रोफेरेड आएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, एक मेगर आमतौर पर है, एक मेगर जो है ना वो इलेक्ट्रोस्टैटिक टाइप इंस्ट्रूमेंट है, यानी कि बी ऑप्शन यहाँ पर कंप्लीटली सही आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है जो कि आपके सामने है, चर प्रतिरोध है, चर प्रतिरोध क्या है? चर प्रतिरोध वायर वाउंड रजिस्टर होता है, इसको अपन रियो स्टेट भी कहते हैं, रियो स्टेट भी इसको कहते हैं, ये ध्यान रखना, रियो स्टेट भी इसको कहा जाता है, यानी कि इसमें प्रतिरोध को आप कम ज़्यादा कर सकते हो, ठीक है, ये वेरिएबल प्रतिरोध भी कहलाता है, ये ध्यान रखना। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, प्रतिरोध सबसे अधिक सटीकता से मापा जाता है, तो प्रतिरोध है ना अपन मल्टीमीटर की सहायता से सटीकता से माप सकते हैं, ये आप ध्यान रखना। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, दो वोल्ट मीटर एक ही श्रेणी यानी कि देखिए जीरो से चार सौ वोल्ट वाला है, आंतरिक प्रतिरोध सॉरी आंतरिक प्रतिबाधा तीन हजार तीस हजार ओम और बीस हजार ओम है, यदि वह सीरीज में जुड़े हुए हैं और उनमें 600 वोल्ट सप्लाई 600 वोल्ट अप्लाई किया गया है तो रीडिंग है। हमेशा ध्यान रखना, दोनों को श्रेणी क्रम में जोड़ दिया ना तो दोनों में 600 वोल्ट है टोटल, तो दोनों में क्या हो जाएगा, तीन तीन सौ वोल्ट हो जाएगा। तो यहाँ पर बी ऑप्शन कंप्लीटली सही आंसर, ठीक है, सोचने वाली कोई बात ही नहीं है वहाँ पर। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन से जो कि है a Zener diode is used for, यानी कि जेनर डायोड किस लिए प्रयोग किया जाता है, तो यह वोल्टेज रेगुलेशन के लिए काम में लिया जाता है। ए ऑप्शन यहाँ पर कंप्लीटली सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन से एक आदर्श डायोड होता है, आदर्श डायोड यानी कि ये डायोड है आपका, ठीक है, तो आदर्श यानी कि अच्छा डायोड क्या है, आइडल डायोड। तो देखिए आइडल डायोड के बारे में पूछा है तो अच्छा डायोड वह होता है जिसमें जाते वक्त अगर धारा इधर से इधर बह रही है तो प्रतिरोध शून्य होना चाहिए, और अगर धारा इधर से इधर आ रही है तो जो प्रतिरोध है ना वो अनंत होना चाहिए, ठीक है। धारा अगर फॉरवर्ड बायस में हो तो धारा जो प्रतिरोध है, सुनिएगा, अगर धारा फॉरवर्ड बायस में है, धारा फॉरवर्ड बायस में बह रही है, फॉरवर्ड का मतलब है इस तरीके से इस डायरेक्शन में बह रही है, तो, तो प्रतिरोध क्या होगा, प्रतिरोध शून्य होगा। और धारा अगर रिवर्स बायस में यानी कि इस तरीके से बह रही है, इधर से इस ओर आ रही है, तो प्रतिरोध है ना वो अनंत होगा। तो देखिए फॉरवर्ड में प्रतिरोध क्या होना चाहिए, शून्य, तो फॉरवर्ड में प्रतिरोध क्या होना चाहिए, शून्य। और विपर्यय यानी कि होता है ये रिवर्स है ना, रिवर्स बायस में असीम व्यापक प्रतिरोध होना चाहिए। यहाँ पर बी ऑप्शन कंप्लीटली सही आंसर है। थोड़ा सा लैंग्वेज यहाँ पर है ना ऐसा दिया है कि बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं क्या दिया है, ठीक है। तो इसको आप इंग्लिश में भी है उसको समझ लेना आप, कोई दिक्कत नहीं है यहाँ पर। एक साधारण, अब यहाँ पर देखिए क्या लिखा हुआ है, पेपर है ये, है ना, कहीं से उठाया नहीं है, पेपर है, फिर भी देखिए आप कैसे लैंग्वेज बच्चा कैसे याद करे। देखिए अपन यहाँ पर पढ़ लेते हैं, द स्टार्टिंग टॉर्क यानी कि प्रारंभिक torque of a simple square cage motors is, यानी कि जो सिंपल प्रकार की साधारण स्क्वायर केज मोटर होती है ना, उसका जो स्टार्टिंग टॉर्क होता है वह है क्या होता है, तो वह निम्न होता है। तो यहाँ पर भी क्या आंसर होगा, ए ऑप्शन आपका कंप्लीटली सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, पावर ट्रांसफार्मर आमतौर पर अधिकतम दक्षता करीब काम करने के लिए डिजाइन किया जाता है। देखिए power transformer are generally designed to have maximum efficiency around. तो देखिए पूर्ण जो लोड होता है ना, नियर फुल लोड के आसपास वह अच्छी दक्षता दे, इस तरीके से उसको बनाया जाता है, ठीक है। कोई लोड पर दक्षता अच्छी देगा तो क्या मतलब आ रहा है, जब अपन लोड ही नहीं डाल रहे हैं और वो अच्छी दक्षता दे रहा है तो क्या मतलब है, है ना। इसलिए थोड़ी डिजाइन किया जाता है। जो लोड है वह उसके करीब होना चाहिए, उससे ज़्यादा भी लोड नहीं हो, उससे कम ही लोड हो जो उसकी क्षमता है, तो उस तरीके से इसको बनाया जाता है। तो यहाँ पर आपका सी ऑप्शन कंप्लीटली सही आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि आपके सामने है वह है एक पूर्ण भारित ट्रांसफार्मर यानी कि फुल लोड ट्रांसफार्मर में तांबे का हनांश 1600 वाट है, आधे लोड पर तांबे का हनांश हो जाएगा। देखिए हमेशा ध्यान रखना, इस तरह के क्वेश्चन में आपको ज़्यादा कंफ्यूजन नहीं होना है और ज़्यादा न्यूमेरिकल में भी नहीं जाना है। आप डायरेक्ट याद रखो, अगर 1600 वाट है तो आधे का आधा कर दो, 1600 वाट का आधे का आधा कर दो, आधा होगा 800 और 800 का आधा हो जाएगा 400, तो यहाँ पर आपका 400 वाट सही आंसर होगा। कैसे आया मत सोचो, क्योंकि ज़्यादा अंदर जाओगे कंफ्यूज रहोगे। आपको इस लाइन को पढ़ लो और इसको याद कर लो, ठीक है, है ना। बाकी अगर आपको डीपली जाना है ना तो थ्योरेटिकल क्लास देखना, वहाँ आपको समझ में आएगा। अगला क्वेश्चन है, ट्रांसफार्मर लेमिनेशन एक दूसरे से पृथक किए जाते हैं। तो देखिए ट्रांसफार्मर की जो पत्तियां होती है ना, उनको वार्निश द्वारा अलग की जाती है, वार्निश की पतली कोट द्वारा, ठीक है। इसमें भी आपको कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि आपके सामने है, निम्नलिखित में से कौन भारत में बिजली की आपूर्ति के लिए मानक वोल्टेज नहीं है? मानक वोल्टेज देखिए 11 किलो वोल्ट तो होता है, 33 किलो वोल्ट भी सुना है, 66 किलो वोल्ट भी सुना है, लेकिन 122 किलो वोल्ट नहीं सुना है। तो यही अपना क्या हो जाएगा, सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। यही क्या हो जाएगा अपना सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, एक ट्रांसफार्मर में सुनिएगा, एक ट्रांसफार्मर जो है उसमें 1000 क्या है, 1000 क्या है, 1000 उसमें प्राथमिक टर्न है, यानी कि 1000 तो उसमें क्या है, प्राथमिक टर्न है। रुकिएगा, हम्म, एक ट्रांसफार्मर है उसमें 1000 तो क्या है, प्राथमिक टर्न है, और प्राथमिक टर्न है तो उसी वाइंडिंग में 250 वोल्टेज आपूर्ति से जुड़ा हुआ है, यानी कि 250 वोल्टेज आपूर्ति से 1000 टर्न है और इन 1000 टर्नों में 250 वोल्टेज है, है ना। 400 वोल्ट द्वितीय वोल्टेज, यानी कि 400 वोल्टेज यहाँ पर द्वितीय वोल्टेज रहेगा। तो द्वितीय वाइंडिंग में टर्नों की संख्या ज्ञात करनी है, समझना कंफ्यूजन नहीं होना है। एक ट्रांसफार्मर में प्राथमिक टर्न यानी कि प्राथमिक वाइंडिंग में कितने टर्न है, 1000 टर्न है, और एसी आपूर्ति से यानी कि 250 वोल्ट एसी आपूर्ति से, तो एसी आपूर्ति से यानी कि सप्लाई से कौन जुड़ता है, तो सप्लाई से जुड़ता है प्राथमिक वाइंडिंग, तो प्राथमिक वाइंडिंग में 250 वोल्टेज होगा, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर द्वितीय वाइंडिंग में वो 400 वोल्टेज में बदल रहा है, तो द्वितीय वाइंडिंग के टर्नों की संख्या ज्ञात करनी है अपन को, इसको हल करना है, कोई दिक्कत नहीं, इसको इससे काट दो, ठीक है, बाकी इनको गुणा कर दो, या इसको अपन 5 से उड़ा सकते हैं, कितनी बार उड़ेगा, 5 बार, और ये उड़ जाएगा 8 बार, पाँच से इसको काट दो हज़ार को, कितनी बार कटेगा? तो ये कट जाएगा, दो बार कटेगा और यहाँ पर ज़ीरो, दो सौ बार कट जाएगा। वज्र गुणा करेंगे, यहाँ पर आठ बच रहा है, आठ को दो से गुणा करेंगे सोलह आ जाएगा, सोलह सौ अपना यहाँ पर कम्प्लीटली सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, कोई समस्या नहीं, कोई परेशानी नहीं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पर आ जाते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, इनमें से ट्रांसफार्मर में क्या परिवर्तित नहीं होता है? ट्रांसफार्मर में देखिए आवृत्ति परिवर्तित नहीं होता है, बाकी सब हो जाते हैं, है ना। वोल्टेज होता है, करंट होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पावर को परिभाषित किया गया है। पावर को किस तरीके से परिभाषित, पावर की परिभाषा अगर आप पढ़ोगे ना तो आपको इस क्वेश्चन का आंसर मिल जाएगा। पावर की परिभाषा क्या है? कार्य करने की दर को शक्ति कहते हैं। तो ऊर्जा, पावर को क्या, पावर कार्य करने की दर, कार्य को अपन ऊर्जा कह सकते हैं। ऊर्जा निकलने या फैलने की दर को ही क्या कहते हैं अपन? शक्ति कहते हैं। तो यहाँ पर क्या आएगा? The rate which energy, energy is related समय के साथ ऊर्जा के संचय के रूप में। तो यहाँ ध्यान देना, देखिए यहाँ पर भी ऊर्जा है, मेरे को इसी में दिखा इसलिए कन्फ्यूजन हो गया। देखिए यहाँ पर भी ऊर्जा है, है ना, तो यहाँ पर देखिए ये सही होगा या ये सही होगा, अब यहाँ पर आपको कन्फ्यूजन आएगा। ऊर्जा निकलने या फैलने की दर के रूप में या समय के साथ ऊर्जा के संचय के रूप में, तो समय को संचय नहीं होगा यहाँ पर, यहाँ पर सी ऑप्शन ही अपना कंप्लीटली सही आंसर होगा, ये ध्यान रखना। नेक्स्ट क्वेश्चन से निम्नलिखित में से कौन सा संधारित्र या ध्रुवीकृत प्रकार है? तो यहाँ पर देखिए इलेक्ट्रोलाइट वाला जो संधारित्र होता है ना, यही ध्रुवीकृत प्रकार होता है, ये ध्यान रखना। तो यहाँ पर कौन सा आंसर होगा? ये ऑप्शन अपना कंप्लीटली सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्योंकि विद्युत करंट की उपस्थिति का संकेत करने के लिए इस्तेमाल किए जाने वाले उपकरण है, तो वह होता है गैल्वेनोमीटर। ठीक है, करंट की दिशा भी ये दर्शाता है और करंट की उपस्थिति भी ये दर्शाता है। वोल्टमीटर से अपन वोल्टेज मापते हैं, इलेक्ट्रोमीटर आवेश को मापता है। वोल्टमीटर होनी चाहिए, वोल्टमीटर होनी चाहिए, वोल्टमीटर होनी चाहिए, वोल्टमीटर उच्च आंतरिक प्रतिरोध वाली होनी चाहिए, है ना। और अगर कम आंतरिक प्रतिरोध वाली पूछे तो क्या होगा? अमीटर होगा। ठीक है, कम के बारे में पूछे तो कौन होगा? अमीटर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन से आपके सामने, एक ऐसी बिजली की लाइन पर उच्च वोल्टेज स्पाइक, स्पाइक क्या है? स्पार्क है। स्पाइक को बहुत ही संक्षिप्त रूप में कहा जाता है, तो इसको कहते हैं आर्क, यानी कि ए ऑप्शन यहाँ पर कंप्लीटली सही आंसर होगा। इस क्लास से संबंधित अपन ने सत्तर क्वेश्चंस कर लिए हैं। नेक्स्ट क्लास में फिर हाजिर होंगे और 71 क्वेश्चन से स्टार्ट करेंगे। ठीक है, तो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, शुक्रिया।